आज 26 सेप्टेम्बर पिसले चपश घंटा में जो रेन्फॉल रिपोर्ट मिला है इसमें उनिशा का मेंली साउथ और नॉर्थ कोस्टालिस्टिक्स में कुछ-कुछ जागा में थन्दस्टम का शाथ हलका से मुध्धम बारिश हुआ है एक तो जागा में हेवी रेन्फॉल ह हुआ है नॉर्थ इंट्रियर में एक तो जागा करके हलका से मुध्धम बारिश हुआ है हाइस्ट बारिश रेन्फॉल मिला है नावरंगपॉर डिस्टिक्स में नावरंगपॉर में 74.6 mm कलाहंडी में लकलामपॉर 55.0 mm राइगरा डिस्टिक्स में गोधारी 39.4 mm नाइग कि जो सीजेनल स्थिती हमारा फास्ट जून से आज तक जो 26 सेप्टमबर तक जो हुआ मिला है इसमें 1129.9 mm रेन्फॉल हुआ है 1135.3 mm आज तक शायविक होता है तो जिरोपतिशाद मुटिपेशेंट है शायविक है पिछले से जो था वो बालाश और गोजपती खुड़ता पूरी चार्डिस्टिक्स में डेफिशेंट है 20% और मौर जास्टिपेशेंट दा मलकान गिरे में एक्सेज रेन्फॉल है यह शायविक से 20% और मौर बारिश हुआ है और अभी अमारा कल जो बिहार पर लो प्रिशार एरिया था वो लो प्रिशार एरिया है उसमें से ट्रफ लाइन अभी अमारा उरिशा कात्रू जा रहा है एक नौर्ट साउथ टाप जो था पर यार वो भी है तो इसका बाज़ से अभी अगला 24 गंटा में जो हमारा फॉर्कास्ट है इसमें साउथ कोस टलविशा का डिस्टिक्स राइगारा मलकानगीरी कुरापूर्ट नवरंगपूर इस सब डिस्टिक्स में मेनी प्लेशस में और बाकी एक कुछ-कुछ जागा में थांडर स्टाम का शाथ रेंपॉल पुरिशा का डिस्टिक्स में होने का चांसिस है एक तो जागा में भी विरेन भी हो सकता है मेली मलकानगीरी कुरापूर्ट राइगरा का जबुत्ति ये शा विरिया में और कल और कुरिशा का कुछ डिस्टिक्स में मलकानगीरी कुरापूर्ट नावरंग पुर राइगरा को जबुत्ति ये इसमें फ्यू प्लेशस में बाकी एक तो जागा करके बारिश रहेगा में 27-28 पारिश कमी रहेगा फिर 29-39 उसमें थरा थांडास्टिव एक्टिविटी पोस्टाल उरिशा और साउत उरिशा में इनकिज हो सकता है इसमें थांडास्टाम लाइटिनिंग का औरनी है भुबनेश्टर और को दोनों सीटी गाविटाल सीटी अरिया में आज जनरली क्लावड स्काई रहेगा इसमें लाइट ट्रेन कुछ को चरिया में हो सकता है लाइट ट्रेन होने का ही ज़्यादा चांसेश है और अभी हमारा मॉन्सौन का जो स्टेटास है मॉन्सौन राजस्तान से विद्ट्राल शूरू हने का कॉंडिशन फेवरेबल हो रहा है इसमें 28 का असपास ये फेवरेबल कंडिशन हो है ने राजस्तान से उज्जल सुड़ होने का ऐई है